इसलिए गाइस इसी रीजन की वज़े से मैंने अनकेडमी लिफ्ट कर दिया मैंने अनकेडमी छोड़ दिया ठीक है अगर आप अनकेडमी जोइन करना चाहते हैं और इस वीडियो को आप देख रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा इंपोर्टन्ट है और आप नए हैं तो प्लेइलिस्ट पर जरूर चेक करें बहुत सारी वीडियो आपके इंतिजार कर रहे हैं तो इस वीडियो हम इस्पेसली बात करने वाले हैं अनकेडमी के उपर की मैंने अनकेडमी क्यों छोड़ा वीडियो के दोरान आपको बताऊगए कि मैंने अनकेडमी क्यों छोड़ा है क्यों फीट किया मिने और साथी साथ मैंने अनकेडमी के अल्डर्नेट मैंने क्या जोइन किया बहुत था और अगर आप आप जोड़ा अगरिक accept ब्रेटफॉर्म की स्पाइट ठीक है इससे पहले मैं एक वीडियो बना चुका हूँ अनकेडमी के ऊपर जो था इस्पेशली डाउट सौर्विंग एजुकेटर को लेकर प्रोस और कॉंस मैंने थोड़ी वहां डिसकस करें थे कि उसके फाइल है लुक्सान क्या है ठीक है लेकिन उसके अंदर इस्पेशली की कवर किया गया था एक डेजिगनेशन के उपर यानि डाउट सौर्विंग एजुकेटर के बेनिफिट और लॉस के बारे में ठीक है लेकिन हम यहां बात करने वाले हैं तो छोड़ने का मेरा रिजन क्या है चुंकि मैं आपको बतादूं पहले जो लोग नहीं जानते हैं कि मैं पिछले कई सालों से अनकैडमी के साथ काम कर रहा था 2018 से 2018 से जिस टाइम पर मोबाइल फोन के थुरू वीडियो बनाने होती थी मेंस आपकी पिक्चर आपकी वीडियो नहीं आती थी आपको बस अपने नोट्स की फूड़ों खिशनी होती थी या पीपीटी बनाने ह होती थी अब उसको आप रिकॉर्ड करते थे अपने फोन से ठीक है उस टाइम पर लैपटॉप या और किसी चीज़ों पर जो है अनकैडमी का एकसेस नहीं था ठीक है उसकी बात फिर क्या हुआ कि अनकैडमी पर अनलाइन चीज़ें स्टार्ट हो गए यानि लाइव सेसंस होने स्टार्ट हो गए ठीक है अब आज जो है आप देख सकते हैं बहुत सारी चीज़ें और में धीरे धीरे एकस्पेंड हो रही है तो हम बात करते हैं कि मेरा क्या experience रहा मेरा review क्या है कि आपको अनकैडमी जॉइन करना चाहिए कि नहीं जॉइन करना चाहिए ठीक है तो मै आपको उसी हीज़ाब से बताऊंगा सारी चीज़ें ठीक है तो देखिए अगर मैं experience की बात करूं गाईज तो मैंने बहुत सारी नई चीज़ें यहां से सीखी है जैसे कि how to take live classes live classes कैसे लेते हैं क्योंकि जब मैं phone से और live उनके dashboard पर move वा उस time पर online classes कैसे लेनी है उनके team मे मुझे बहुत support किया और मैंने बहुत सारी चीज़ें सीखी और हो सकता है उसी की बदूलत आज मैं आपके सामने camera के सामने बात कर पा रहा हूं बहुत सारी चीज़ें आप सीखते हैं देरे देरे ठीक है तो मैंने वहां से सीखी कि जब मैं classes लेता था तो बहुत सारे learners how to create content content कैसे बनाना होता है यह भी मैंने अनकेडमी के साथ सीखा क्योंकि अगर आप teacher है तो आपको जरूर पता होगा कि अगर आप अनकेडमी टीचर है तो आपको पता होगा कि अनकेडमी पर अगर आप online classes लेते हैं अगर आप special educator है फिर plus educator है तो content की responsibility भी आपकी ही होती है च खुद करी थी ठीक है बीच मेंने टाइपिस्ट भी रखा तो इस टाइम पर में special educator था live classes लिया करता था ठीक है तो content का मुझे काफी अच्छा खासा idea हो गया powerpoint में वगएरा मेरे ठीक हो गई तो यह सारा मुझे benefit मिला अनकेडमी से overall जो मेरे experience बहुत अच्छा experience रहा है इसको भी मैंने प्रॉपर तरीके से लिख रखा है ताकि आपको सारी चीजे एकदम सही वे में पता से लजाएं तो देखिए गाईस मेरा जो review है यही रहेगा कि अनकेडमी जो है काफी अच्छा और और नई जेसा लें आप इसको जरूर जोइन करें अगर आप earning करना चाह है तो अच्छी बात है वहाँ दो केटिगरी है मेंस अगर आप full-time educator बनना चाहते हैं तो वहाँ इस special educator या फिर प्लस educator बन सकते हैं जिसको हम full-time educator कहते हैं ठीक है दूसरी टाइप की जो होते हैं वो होते हैं part-time educator means freelancing educator जैसे doubt solving educator जो doubt solve करते हैं ठीक है एक contract यानि एक agreement sign होता ह है doubt solving educator और unacademy team की बीच में ठीक है जो sorting head technology है unacademy की parent company तो sorting head technology और आपकी बीच में एक agreement sign होता है कि आप जो है content provider की रूप में काम करते हैं जिसके अंदर आपको classes वगएरा कुछ नहीं लेनी होती है आपको आपके पास की बड़ doubts आते हैं आप उसको स्वाल पर doubt आपको पै पहलाता है unacademy के अंदर अगर आपको ज्यादा रिटियल्स में इंची यू पर जाना है तो आप बहुत सारी वीडियो देख सकते हैं आगे बात करें guys तो non teaching की बात करें बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो teaching field से नहीं है लेकिन unacademy जैसी organization को join करना चाहते हैं तो वो non teaching job को join कर सकते हैं like BDA जिसको हम business development associate कहते हैं ठीक है यानि जो sales वगरा होता है unacademy के जो product होते हैं यानि schools इसके अलावा competitive exams या फिर इसके अलावा और भी different type के जो competitive examinations होते है उनके जो product होते हैं यानि जो educational product होते हैं वो सारे educational product आपको sell करने होते हैं ठीक है इसको कहा जाता है non teaching job तो non teaching job के साथ भी आप unacademy join कर सकते हैं और अच्छा खासा earn कर सकते हैं अब मैं आता हूँ सिधे मुद्धे पर कि मैंने unacademy क्यों छोड़ा ठीक है plus educator और special educator की तरफ वो classes भी मैंने लिए हैं ठीक है और उसके अलावा फिर guys pandemic वगेरा आगे मेरे पास कोई contract कोई काम नहीं था न academy का उस time पर फिर मेरे पास call आता है न academy का कि आप अगर doubt solving educator बनना चाहते हैं तो आप एक contract sign करें और वो हमें bank की mathematics के लिए doubt solving educator बनाना चाहते हैं ठीक है तो मेरे पास कोई option भी नहीं था तो मैंने join कर लिया unacademy doubt solving educator के दोर पर फिर मैंने क्या किया special educator जिस तरह में पहले था मतलब जैसे मैं online class लेता था वो सारी चीज़ें मेरी छूट गए थी already ठीक है तब फिर मैं क्या करने लगा किवल doubt solve करने लगा आन academy पर और पर doubt मुझे पैसे मिले लेगे जो के विहाल की लालवी मैंने last 3 दिसंबर तक मैंने उसको उस पर काम किया हुआ है तो अब मैं क्या कर रहा हूँ यह मैं video shoot कर रहा हूँ आज जो date है वो 11 दिसंबर है तो 11 दिसंबर है guys आज और आज मैं academy पर काम नहीं कर रहा हूँ as a doubt solving educator मैंने एक job छोड़ दिया है उसका reason यह था कि मैं नई opportunity और growth के लिए search कर रहा था मैं जायदा था कि कुछ मुझे नई opportunity मिले मुझे पता था कि मैं और ज्यादा deserve करता हूँ कि मैंने बहुत सारी चीजें experience की है मेरे पास experience चाखासा है teaching field का ठीक है तो मुझे लगता था कि doubt solving educator मेरे नहीं कर सकते है यह इसकी सबसे बड़ी problem है ठीक है तो हमारे साथ ही क्या हो गया था एक problem सी हो गया थी है एक boundation सा हो गया था कि हम और कुछ नहीं कर सकते है अगर हम doubt solving educator है तो doubt solving educator ही रहेंगे इसलिए guys इसी reason की वजह से मैंने unacademy left कर दिया मैंने unacademy छोड़ दिया ठीक है ठीक है तो मैंने बाइजूस जॉइन कर लिया है जितने भी लोग पुराने लोग हैं जो लोग हमसे जुड़े हैं उनके लिए वीडियो बना रहा हूं और जो नए हैं उनके लिए भी ताकि इस वीडियो के बाद आपको एक rough idea लग जाए कि anacademy आपको जॉइन करना चाहि तो आप नहीं ले सकते हैं तो गाइज यही रिव्यू था यही रिजन था मैंने आपको सब कुस बता दिया और मैं अभी एजे मैच फेकल्टी वर्किंग हूं बाइजूस के साथ में आगे जरनी क्या रहेगी मैं आपको जरूर बताऊंगा अगर आप बाइजूस की ओफि अपिस से आया हूं इसके बाद यह वीडियो सूट कर रहा हूं मैं और जितना भी मैंने कॉंटेंट बनाता हूं या बनाया है मैंने वह बहुत ही ज्यादा रियल कॉंटेंट है ठीक है अगर आप यह वीडियो पसंद आये तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करना और साथ ह आपको और किस तरह की वीडियो पसंद आती है मैं जरूर आगे वीडियो बनाऊंगा इस वीडियो में इतना ही मिलते है नेक्स वीडियो में थेंक्यू सूमस्ट कीप ग्रुएंग